Welcome to weekly anime updates. इस हफ्ते एनिमे और मांगा की दुनिया से बहुत सारे अपडेट्स आए हैं जो कि तुमको खुश कर देंगे और कुछ दुखी कर देंगे। इसीलिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर तुमको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और जो भी चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सबसे पहला अपडेट आया है वन पीस के एनिमे को लेकर, जो कि अप्रैल 2025 तक ब्रेक में चला गया है और ये लंबा ब्रेक इसलिए लिया गया है ताकि वो वन Piece Anime की क्वालिटी को और भी ज्यादा इंप्रूव कर सके। अब वन पीस का एग हेड आर्क रिज्यूम होगा 30 मार्च 2025 को। छह महीने के इस लंबे ब्रेक में 27 अक्टूबर 2024 से वन पीस का फिशमैन आइलैंड आर्क का री एडिशन वर्जन रिलीज होगा, जिसका मतलब है कि फिशमैन आइलैंड आर्क के री एडिशन का वो और भी ज्यादा अच्छे तरीके से एनिमेट करके दिखाने वाले हैं। बाकी कमेंट करके बताओ कौन कौन वीकली बेसिस पर वन पीस को देख रहा था। नेक्स्ट अपडेट है Wind breaker के सीजन टू को लेकर, जिसका नया ट्रेलर हमको देखने को मिला है और ये एनिमे रिलीज होगा अप्रैल 2025 से। बाकी ये काफी अच्छी बात है कि हमें एक साल के बाद ही इसका सीजन टू देखने को मिल रहा है और इस पर जो स्टूडियो काम कर रहा है उसका नाम है क्लवर वर्क्स। नेक्स्ट अपडेट है माई हीरो अकेडमिया की तरफ से, जिसकी मांगा ऑलरेडी खत्म हो चुकी है और इसका एनिमे भी 2025 में खत्म होने वाला है, जिसकी अनाउंसमेंट आ चुकी है कि माई हीरो अकेडमिया का फाइनल सीजन 2025 में रिलीज होने वाला है और most likely My Hero Academia का फाइनल सीजन अक्टूबर 2025 से ही रिलीज होगा और इसमें लगभग 24 एपिसोड होने वाले हैं। और बाकी ऑल माइट के लेटेस्ट आयरन मैन ट्रांसफॉर्मेशन तुम लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताओ। नेक्स्ट अपडेट है डेडपुल समुराई मांगा की तरफ से, जिसको कि सस्पेंड कर दिया गया है चैप्टर 20 के बाद, वो भी कॉपीराइट इशू की वजह से। देखते हैं कि डेडपुल की समुराई मांगा हमें आगे देखने को मिलेगी या फिर नहीं। अगली जापान से बुरी खबर आ रही है कि डोरेमोन को ओरिजिनल आवाज देने वाली नाबुयो ओयामा नब्बे साल पूरे करने के बाद इस दुनिया से जा चुकी है। शिजुका के अलावा डोरेमोन एनिमे के जितने भी मेन कैरेक्टर्स थे वो सभी इस दुनिया को छोड़ चुके हैं। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। तुम लोग कमेंट में रेस्ट इन पीस लिख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट है ओशिनो को मांगा को लेकर, जो कि 14 नवंबर 2024 को खत्म होने वाली है। इसका सीजन टू ऑलरेडी खत्म है और इसका सीजन थ्री भी ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है। बाकी हंटर हंटर मांगा का चैप्टर 401 भी रिलीज हो चुका है और द एलिजिव समुराई का सीजन टू भी अनाउंस हो चुका है। अगला अपडेट है कागुरा बाची की तरफ से, जिसकी जल्द ही एनिमे अनाउंसमेंट आ सकती है, क्योंकि इसकी मांगा लिटरली हर नए चैप्टर के साथ ट्रेंड करती रहती है। और जुजुत्सु काइसन के बाद मापा कागुरा बाची के एनिमे राइट्स खरीदने की पूरी कोशिश में लगा हुआ है। बाकी इसका एनिमेशन स्टाइल अगर डीमन स्लेयर की तरह हुआ तो इसकी एनिमे को भी टॉप में जाने से कोई नहीं रोक सकता। और जुजुत्सु काइसन का सीजन थ्री के ऊपर भी जोरों शोरों के साथ काम लगा हुआ है और हो सकता है कि अक्टूबर 2025 में हमें जुजुत्सु काइसन का तीसरा सीजन भी देखने को मिल जाए। अगला अपडेट है ड्रैगन बॉल की तरफ से, जिसकी हाइप कभी खत्म हो ही नहीं सकती। इस बात का सबूत मिलता है Dragon Ball Sparking Zero game की तरफ से, जिसने कि सारे फाइटिंग गेम्स के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और ये सारे record Dragon Ball Sparking Zero के अर्ली एक्सेस ने तोड़े हैं। बाकी ये गेम प्ले स्टेशन, एक्सबॉक्स और पीसी के लिए 11 अक्टूबर को रिलीज हो चुका है। बाकी फॉल 2024 में जो एनिमे रिलीज होने वाले हैं उनके टोटल एपिसोड्स की जानकारी मिल चुकी है, जिनमें से पहला है 365 डेज टू द वेडिंग, इसमें 12 एपिसोड होने वाले हैं। मैगिलू मेरे मैजिकल गर्ल्स में भी 12 एपिसोड होने वाले हैं। डीमन लॉर्ड दो हज़ार निन्यानवे में भी बारह एपिसोड होने वाले हैं। वहीं शैंग्रीला फ्रंटियर के सीजन टू में पच्चीस एपिसोड होंगे। नेक्स्ट अपडेट है I have been killing slimes for three hundred years and max out my level season two release होगा अप्रैल 2025 में, जिसका कि हमें न्यू की विजुअल देखने को मिला है। वहीं पर why the hell are you here teacher manga 21 अक्टूबर 2024 को खत्म होने वाली है। वहीं पर क्रंची रोल के अंदर अब वन पीस सबसे ज्यादा पॉपुलर एनिमे की लिस्ट पर नंबर वन पर पहुंच चुका है और दूसरे नंबर पर है डीमन स्लेयर। नेक्स्ट अपडेट है Ramayana the legend of prince Rama 18 अक्टूबर 2024 को 4K अल्ट्रा एचडी में रिलीज होने वाली थी, लेकिन ये कुछ दिनों के लिए पोस्टपोन हो चुकी है। उम्मीद है कि जल्दी हमें इसकी रिलीज डेट देखने को मिलेगी। इसी के साथ ये थे इस हफ्ते के वीकली अपडेट्स। अब बात करते हैं top ten anime of the week की, जिसके अंदर नंबर वन पर है डैन डैन, नंबर दो पर है Re Zero starting life in another world का सीजन थ्री, नंबर तीन पर है ब्लू बॉक्स और नंबर दस पर है sword art online alternative Gun Gale online two. बाकी की लिस्ट तुम लोग स्क्रीन पर देख सकते हो और ऐसे ही anime updates के लिए सब्सक्राइब।